26 जनवरी को ये देश एक नया इतिहास बनते व见 देखेगा 26 जनवरी को हर बार गनतंत्र दिवस होता है गनतंत्र दिवस की परेड होती है हम अलगना गराज्यों की जाकिया देखते हैं हर हिंदुस्तानी कampf Suchie थोड़ी हो जाती है लेकिन इस बार गनतंत्र दिवस पे गनतंत्र किसान परेड होगी क्यों होगी, क्या होगा, कहा होगा, कैसे होगा ये सब सवाल आपके मन में होगे मैंने सोचा दो मिनिट के लिए आपको इसके बारे में बता दो क्यों होगा, विरोध प्रदर्शन नहीं होगा लोग समझ रहे हैं गणतंत्र दिवस पे आप आके विरोध प्रदर्शन करोगे नहीं नहीं विरोध प्रदर्शन नहीं है ये तो गणतंत्र गणतंत्र हम भूल जाते हैं गणतंत्र का मतलब है गण का तंत्र गण मतलब जन्ता पीपल रिपबलिक का मतलब है जहां लोग सब से उचे हूँ, तो मैं सिंपल कहता हूँ, गणतंत्र में गण की प्रतिष्ठा का पर्व मना रहे हैं, उतसव मना रहे हैं, क्योंकि इतने सालों में गणतंत्र बोलते बोलते हुआ क्या जब तो बेचारा गया दब और तंत्र हो गया हावी, सतर साल के बाद इस देश में एक ऐसा दिन मनाएंगे जिसमें गण उपर होगा एक तरफ जवान देश के लिए परेड करेगा दूसी तरफ किसान देश के लिए परेड करेगा तो हम तो गण का परू मना रहें कहा हमने तेक किया ये दिल्ली के अंदर होगा देश की राजधानी के आओ आओ आप दिल्ली के बाहर करो आप ये करो वो करो राश्टी राजधानी के अंदर नहीं आओ बड़ा दिक्कत है सीकुरिटी कंसटरेशन है ट्रैफिक है सब कुछ है लेकिन गनतंत्र के दिवन राश्टी राजधानी में किसान क्यों ना आए वैसे भी दो महीने हो अब एक बार दिल्ली के अंदर भी तो जाग के देखेंगे सो दिल्ली के अंदर जाएंगे हमने अपनी तरफ से आउटर रिंग रोड दिया है पुलिस कहते है ना रिंग रोड का ता आप सोचो ही मत पुलिस कहती है ने ने आप जो बाहर एक्सप्रेस वे है उस पे कर लो एक्सप्रेस वे पे करेंगे क्यों देखेगा ये ऐसे तो आप राजपत की करने की बजाए रिपब्लिक डे परेड भी आप नहीं और जाके कर लो ये तो दिल्ली में ही होगा ना सब लोगों ने मन बना रखा है और हमारी तरफ से भी पिश्प्रेस नियरना है उस दिन हम दिल्ली के अंदर जाएंगे अंदर का मतलब यह नहीं को लाल किले में गुच जाएंगे पारलिमेंट में गुच जाएंगे हमने बार बार स्पर्षट किया है ऐसा कुछ करने का इरादा नहीं है बस दिल्ली में आउटर रिंग रोड पे या जो कोई भी रूट तै होता है कोई रूट के बारे में फिक्सिटी नहीं है कि भई यहीं पे ही इसी रूट पे करना है चलो कोई और रूट देखेंगे और हमने तो पुलिस को कहा अगर आपको किसी एक पॉइंट पे दिक्कत है आप हमसे शेयर कीजिए हम उस रूट को बदल लेंगे हम थोड़ा डाइवर्शन बना देंगे लेकिन हमें उस दिन रौत तक मेरट और फोनी पत इसके अंदर मत गुमाओ यह हमारा उदिशन है तो 26 जनवरी को होगा दिली के अंदर होगा कैसे होगा ट्रेक्टर्स होंगे ट्रेक्टर के साथ जांकियां होंगी मुझे पब्लिक डे की जांकियां निकलती है न हमारी भी जांकियां होंगी अलग अलग स्टेट्स होंगे मुझे उमीद है कि फौज के जवान भी होंगे उसमें आएंगे जो हमारे किसान है तो फौज के जवान भी है खिलाडी भी होंगे लेखक भी होंगे, टीचर भी होंगे डॉक्टर भी होंगे, सब तरह की लोग आएंगे जो किसान के साथ खड़े होने हिंदोستان किसान के साथ खड़ा होगा आप जहांकी देखेंगे और ये जो कहते हैं ना सिर्फ पंजाब और हरियाना का अंदोलन है वो ये भी देखेंगे कि पंजाब और हरियाना के इलावा कहां कहां से लोग आते हैं बहुत कुछ होगा अब हर बात आपको अभी नहीं बताऊंगा लेकिन आप देखिएगा सब लोग देखेंगे उस दिन करेंगे पूरी तरह से शांति पूर्ण तरीके से करेंगे हमने क्या कुछ कहा है हर ट्रेक्टर के उपर हर वाहन के उपर एक तिरंगा होगा एक और किसान संग्ठन का जंडा हो सकता है किसी पार्टी का जंडा नहीं होगा बिल्कुछ परश्टम ने कर दिया है किसान आंदोलन है और एक तिरंगे की इज़त तिरंगे की आनबान शान बड़ाने के लिए घटाने के लिए नहीं है तो वो करेंगे किसी तरह का प्रोवोकेशन नहीं किसी तरह की हिंसा नहीं क्योंकि हम समझते हैं हिंसा हुई हम हारेंगे शान्ती रहेगी हम जीतेंगे और इस अंदोलन ने अल्रेडी पुरी दुनिया में मिसाल बना दिये शान्ती की और उस तरहें की शान्ती की मिसाल को हम बनाए रखेंगे और डूस और डोंट्स क्या-क्या होंगे अगले कुछ दिनों में हम आपको यहां इस चैनल से किसान एकता मोर्चा से आपको बताएंगे क्या करना है, क्या नहीं करना, क्या साफधानी रखनी है, क्या चीज़ को आगे बढ़ाना है, किस चीज़ को हमें छोड़ना है पूरी सूचना आपको देंगे, आप यहां पे देखते रहिएगा, सारी information आपके पास आएगी, committees बन रहे हैं, पूरा ध्यान कर रहे हैं, discipline कर रहे हैं, volunteer हो रहे हैं, आपको क्या करना है, अगर आप किसान हो, किसान परिवार से हो, किसान हितैशी हो, तो आपको दिल्ली आना ह भई, पहला काम तो यह हर फैमिली से एक मिंबर तो दिल्ली आना चाहिए ना, हर गाओं से ट्रेक्टर बाहर निकलने चाहिए, तो पहला काम तो आप यह कर सकते हो, एकठा करो, कोई दूसरा साथी आना चाह रहा है, ट्रेक्टर में डीजल नहीं है, उसका थरा डीजल बादो किसी तरह से अब मदद करें हर्याना के गाओं में तो उन्होंने हर हर एक एक किले पे सौ सो रुपए का लगा दिया शुल कि सब रिक अठा करेंगे उसके इसाब से काम करेंगे तो ये सब चीजे हो रही है खुद आए आने वालों को सहयोग दें इसकी इन्फरमेशन दें अगर आप खुद नहीं आ सकते इसके बारे में प्रचार करो आप देख रहे हो इसको सोशल मीडिया पर सोशल मीडिया पर वाइरल कीजिए इसके बारे में ऐसी परेड हो कि दुनिया देखे और हर हिंदुस्तानी का सीना चोड़ा हो जाए ऐसी परेड हम करेंगे गनतंत्र दिवस में किसी तरह का विग्न नहीं डालना आप मैसेज डाल सकते हो और मैसेज साफ हो हम दिल्ली जीतने नहीं आ रहे हम देश का दिल जीतने आ रहे है आप दिल्ली में रहते हैं परेड में शामिल नहीं हो रहे बाहर आओ देखो तो जैसे रिपब्लिक डे की जहां की देखने जाते हैं न आप आईए रिंग रोड पे जहां से भी निकल रही होगी आईए स्वागत कीजिए पानी पिलाईए लंगर खिलाईए फूल डालिए ताकि देश इस अन्न दाता को एक बार याद करे अगले कई दिन तक और इंफरमिशन आपके पास देते रहेंगे तमाम तेरे की अफ़ा चलती रहेगी मीडिया पे उसका ध्यान मत दीजिएगा 26 तारीक को ये देश इस बार गण तंत्र दिवस सचमुच में गण के तंत्र का दिवस बनेगा आप भी देखेंगे हम भी देखेंगे सब लोग मिलके करेंगे बहुत शुक्रिया धन्यवाद